केजरिवाल की गारंटी का मतलब है केजरिवाल सर कटा देगा लेकिन केजरिवाल की गारंटी पूरी होके छोड़ेगी केजरिवाल की गारंटी पूरी होगी मध्यपर्देश वानों को 24 गंटे पिजली चाहिए नहीं चाहिए केवल आम आदमी पार्टी दे सकती है और कोई नी दे सकता आपने दोनों पार्टी है ट्राई करके देख ली 75 साल हो गए और 75 साल ही दोनों पार्टी हो को ट्राई करके देख लेना बिजली नहीं आने वाली बिजली तो केवल आम आदमी पार्टी देगी अगर विजली चाहिए आम आदमी पार्टी को वोट दे देना और अगर पावर कट चाहिए तो इनको दुबारा वोट दे देना दोनों पार्टे यहां के दिसंबर में चुनाव होगा 30 नवंबर तके जितने पुराने विजली के बिल है सारे पुराने बिजली के बिल मास एक साल के अंदर 24 गंडे बिजली कर देंगे और आपके बिजली फ्री कर देंगे आपके बिजली के बिल जीरो आने लग जा देंगे जब हमारी पंजाब में सरकार बनी थी पंजाब में हमारी 16 मार्च को हमारी सरकार बनी थी 16 मार्च को हमारी सरकार बनी जी 31 दिसंबर तक के पूरे पंजाग के 31 दिसंबर तक के जितने बिजली के पुराने बिल थे सारे माफ कर दिये थे यहां के दिसंबर में चुना होगा 30 नवंबर तक के जितने पुराने बिजली के बिल है सारे पुराने बिजली के बिल मास एक साल के अंदर 24 गंडे बिजली कर देंगे और आपकी बिजली फ्री कर देंगे आपके बिजली के बिल जीरो आने लग जाएंगे और जितने कच्चे टीचर है कच्चे टीचरों को पक्का किया जाएगा और जब टीच्टरों से शिशा की बजाए भाटी सारे काम कराते हैं कभी election duty कराते है इनका teacherों से केवल्ट का काम कराये जाएगा कि स्वास्ठ की गारेंटि आज आज आपके घर में कोसे भीमार वाज़ाए कोई सरकारी अस्पिताल नहीं जाता सरकारी अस्पितालों का बेड़ा गर्क है मध्य पर्देश में भी हर गाहों में महला क्लिनी खोलेंगे और हर जिले के अंदर शांदार सरकारी अस्पिताल बनाएंगे और हर मध्य पर्देश बासी का जैसे दिन्ली में और पंजाब में किया सारो इनाज मुफ्त करेंगे टेस्ट फ्री, दवाईयां फ्री, सब कुछ फ्री मिलेगा और सुटी, बेरोजगारी है कि नहीं है? आज हर घर गेंडर बिचारा कोई ना कोई बच्चे बेरोजगार बैठें मध्यपर्देश में भी हर बेरोजगार बच्चे के लिए रोजगार का इंतजाम करने की कोशिश करेंगे और जब तक रोजगार नहीं मिलता हर बेरोजगार को तीन-तीन हजार गपे महीना बेरोजगारी बच्चा दिया आप सरकारी दफ्तर में जाते हो आप पटवारी के दफ्तर में जाते हो सरकारी दफ्तर में जाते हो ISDN दफ्तर कोई काम होता है बिना रिश्ट के कोई सर्टिफिकेट बनवाना हो राशन काड बनवाना हो बिना पैसे के नहीं होता अब आपको उतना काम कराने के लिए सरकारी कर जाने की जुरूरत नहीं पड़ेगी लाइन में लगने की जुरूरत नहीं पड़ेगी दलानों के चक्कर काटने की जुरूरत नहीं पड़ेगी नंबर जारी करेंगे हम लोग भुजुनकों को तीन थ्यात्रा कराते हैं अभी अभी पिछले एक ट्रेन में ट्रेन विदा करके आया हूं द्वार कदीश गई है बारा जगे द्वार कदीश शिर्डी बाबा रमेश्वरम अयोध्या जी मधुरा बिंदवन हरिद्वार इशिकेश ऐसे बारा जगे उसमें से कोई एक जगे बुजुर्ग को चुन लेते हैं वहां पर हम उनको तीर थ्यात्रा कराके लाते हैं आना जाना खाना पीना रहना सब फ्री एसी ट्रेन से ले जाते हैं एसी होटल में धराते हैं अभी तक 73,000 बुजुर्गों को मैं तीर थ्यात्रा करा चुपा हूं आप लोग माकद होगे तो मद्य परदेश के हर बुजर्ग को उसके मन पसंद स्थान का तेठिया पुलिस या मद्य परदेश का रहने वाला कोई सैनिक बॉर्डर पे शहीद होगा तो उसकी शहादत के बाद उसके परिवार को एक करोड रुपे की संभावा को दिला कच्चे करंशारें जितने ठेके पर काम करने वाले सबको पक्ता किया जाएगा और सब कोंका अधिकार दिलाएजाए जितनी बात आटे मैंने बताइए इतनी बात्व मेंने बताईए को पाल्यकल इंगतीकल के इसे बातें नहीं करते हैं परफॉर्मर थे अपना दंदा चोड़ के आए बगगंतमान साथ हम यहां पर देश बनाने के लिए हैं पैसाच कमाने के लिए खाओ ज्रुद आने के लिए हैं अबना साथ